बाट स्पेशल ट्रांजेक्षिन करेंगे बैटां हमारा चैप्र्चर ही चल रहा जर्णल क्लास 11 का ठीक है बैटां हारी जाए special transaction कुछ transaction जो हैं आमने पीछे कर लिया है questions भी practice किया है बेटा जिस भी बच्छे ने हमारे जो भी practice हमने question के वो नहीं देखिया और transaction नहीं देखिये बेटा वीडियो में जाके देखिए ठीक है last जो पार था उसमें जाके देखिए और आज हमारी कुछ special transaction है हम उनको करेंगे इस ही के बेटा देखो special transaction जैसे है पेड रूपीज 7,800 तू रामू अगेंस्ट इस ड्यू ओफ रूपीज 8,000 अब इसमें क्या कह रहा है कि रामू को 7800 रूपीज जो है वो पेड कर दिये गए है ड्यू तू रूपीज 8,000 रूपीज उसको पेड करने थे लेकिन उसने 7,800 रूपीज जो है पेड कर दिये है देखो बेटा अब इसमें आप एंट्री कैसे करोगे रामू ने कितने पैसे रामू कितने पैसे जो है मिले है देखो रामू देबिट 7,800 रूपीज टू कैश अकाउंट कैश उसके पास से क्या हुआ है कम हुआ है 7,800 का आप उसके पास से कैश कम हो गया और रामू जो है 7,800 रूपीज उसको मिल गए ठीक है पेटा ये था रामू को कितने पैड करने थे 7,800 रूपीज ठीक है और टू कैश अकाउंट 7,800 रूपीज नेक्स्ट देखो पेट रूपीज 7,800 रूपी इन फूल सेटलमेंट अफ डूपीज रूपीज 8,000 अब इसमें कहा रहा कि उसको पेट तो 7,800 करने थे लेकिन उसने कितने दिया है उसने पेट तो 7,800 किया है लेकिन देने कितने थे 8,000 और फूल सेटलमेंट पे उसने जो है मतलब कि इसके कहने का यह मतलब है कि उसको देने तो 8,000 थे लेकिन 7,800 देने के बाद उसके पास कुछ भी बचा नहीं है ठीक के बेटा? यहां तो उसको 200 रूपीज जो है वो बाद में दे देगा लेकिन इसमे इसने इसने भृण थेगा फूल सेटलमेंट इसके बाद जो है जो इसने 70018 रूपीज देए इसके बाद वो कोई पैसा नहीं देगा उसकी फूल सेटलमेंट जो हो चुकी है तो इसकी अंटी देखो कैसे करेंगे तो रामू के पास पैसे कितने रामू को कितने दे रहे थे 8,000 ठीक है बेटा मतलब कि 8,000 उसका यह डाटर है ना डाटर है इसने उदार पे लिए हैं तो 8,000 देने थे इसने तो अपनी फूल सेटलमेंट कर दी यानि की रामू ने अपने पूरे 8,000 पे कर दे उसके बाद केश कितना गया 7,800 का आप चो 2,00 रुपीज उसको देने थे उसको 2,00 का क्या हूआ फायता हूआ क्योंकि उसको आप 2,00 रुपीज जो आप नहीं देने नहीं देने तो इसका मतलब तो आप उसको क्या हो गया, discount received 200, तो 200 का उसको क्या हो गया, discount मिल गया, ठीक है पेटा, तो ये entry ऐसे करेंगे, ये एक star point पेटा, तो रामू debit 8000, 8000 उसको जो है, उसकी full settlement हो गया, to cash उसके पास से इतना गया, discount received 200 रुपीज, next देखो पेटा, received रुपीज 7500 फ्रों सोनू, against the due of रुपीज 8000, आपको कितने पैसे receive हुए है, 7500, लेकिन कितने देने थे, कितने मिलने थे आपको, 8000, ठीक है पेटा, अब इसके entry देखो कैसे आईगी, cash आपके पास कितना आया, 7500 का, to सोनू से, तो कितना, 7500, अब इसमें, जो 8000 में थे 7500 गये, ये 500 जो रुपे है, 500 जो रुपीज है, ये आपको बाद में देदेगा, ठीक है पेटा, अब देखो, next, received रुपीज 7500 फ्रों सोनू, फूल सेटलमेंट, अब इसमें, इसमें जो है, 7500 रुपीज जो फूल सेटलमेंट प पे कर दियें, एगेंस, डुपीज 8000, देने कितने थे, 8000, लेकिन इसने क्या कर दिया, फूल सेटलमेंट में तब कि अब ये पैसे नहीं देगा, इसमें कितने पैसे पे करें, 7500, तो अब क्या हैगा, देखो, आपके पास कैश कितना है, 7500 का, ठीक है, टू सोनू, सोनू दिया है, 8000, कि उसकी जो सेटलमेंट थी, वो खतम होगी, ठीक है बेटा, तो उसकी सेटलमेंट खतम होगी, उसने पैसे आपको दिये, 7500, तो आपने उसको 500 का क्या कर दिया, डिसकांट, अलो कर दिया, ठीक है, आप उसे और जो 500 रुपीज जब वो नहीं देगे, तो यह थी हमारी special transaction, ठीक है, तो इसमें क्या किया, रामो जो है, वो 7800 रुपीज जो हो पे कर रहा है, 500 रुपीज वो बाद में देगा, तो रामो के पास, जो है, कितने पैसे, 7800 रुपीज गए, टू कैश इतना गया, ठीक है बेटा, उसके बाद क्या रहा है, पेड रुपी ठीक है, तो रामो जो है, डेबिट 8000, उसकी जो पूल सैटलमेंट है, वो हो चुकी है, टू कैश अकाउंट इतना मिला आपको, और आपको डिसकाउंट कितने का मिला, 200 का, ठीक है बेटा, इसमें था रिसीवड 7500, फ्रॉम सोनो गेस्ट, डू टू रुपीज एर थाउज का, ऐसे इसमें, फिर 7500 जो है, उसने दिये, फूल सैटलमेंट पे, तो कैश कितना है, 7500 का, डिसकाउंट कितना अलोकर आपने, 500 का, 200 के पास से कितना गया, 8000 का, ठीक है बेटा, ये थी हमारी स्पेशल ट्रांजेक्शन, अब जो है, हमें कोशन जो है, प्रैक्टिस के देखो, record the following transaction in the regional of Amitab, अब इसमें क्या कहा रहा है, 2020, माई 2020 का record है, ठीक है बेटा, आपको ये परफोर्मा बनाना है से in the books of Amitab और जेनल, ठीक है, ये 5 कोलम होएंगे, date, particular, LF, debit और credit, ठीक है बेटा, अब देखो, May 1, May 1 में क्या कह रहा, Amitab started business with cash, मतलब cash है, आपने क्या किया है, business start किया है, तो May 1, cash account debit to capital account 8000, 8000, narration आप क्या लिखोगे, being commenced business, ठीक है बेटा, अब आगे जो मैंने transaction कर रखे बेटा, उनमें मैंने ये जो narration है, ये नहीं लिखे है, ठीक है बेटा, क्योंकि मेरे पास space जो है वो कम था, तो आपको जो है, हर transaction के बाद यहां पर narration जो है, खुद लिखनी है, ठीक है बेटा, अब देखो next transaction, purchase furniture from modern furniture for cash, मतलब कि क्या करीदा है, furniture कैसे, cash में, तो furniture account debit to cash account 10,000, ठीक है बेटा, May 2 की है, अब आएगी May 5, May 5 में क्या किया है, deposit in bank, बैंक में आपने क्या किया है, पैसे deposit किया, तो bank account debit to cash account 30,000, ठीक है बेटा, क्योंकि bank में cash जो है, वो गया है, ठीक है बेटा, next देखो, 6th माई, purchase goods for cash, cash में आपने क्या खरीदा है, goods, तो purchase account debit to cash account, ठीक है बेटा, 5,000, next आती है, purchase goods on credit from हरी, purchase goods on credit from हरी, हरी ने क्या किया है, goods purchase किया है, तो 8 माई, purchase account debit to हरी, ठीक है बेटा, 3,000, next देखो, purchase goods from सुरेश, 4 cash, मतलब कि cash में सुरेश ने क्या खरीदे है, goods, तो क्या आएगा, 10 माई, purchase account debit to cash account, 3,000, ठीक है बेटा, ये थी हमारी, अब next transaction देखो, 12 माई, purchase goods from अजे, अजे ने जो है, 4000 के goods खरीदे है, तो purchase account debit to अजे, 4000, ठीक है बेटा, next देखो, sold goods for cash, cash में आपने क्या बेचा है, सामान बेचा है, तो cash आपके पास क्या हुआ है, आया है, तो cash account debit to sales account, 7,000, ठीक है बेटा, next देखो, sold goods to cream, cream को आपने क्या बेचा है, goods, तो कैसे लिखोगे, क्रीम के पास आया है, stock ठीक है बेटा, तो क्रीम उपर आ जाएगा, क्रीम debit to sales account, 6,500, 6,500, next देखो, 16,000, my sold goods to Ganesh for cash, 5,000, Ganesh को क्या किया, Ganesh ने क्या किया है, goods sold किया है, ठीक है बेटा, cash में, तो क्या आएगा, cash account debit to sales account, 5,000, ठीक है बेटा, next देखो, withdraw from bank for office use, office use के लिए आपने क्या किया है, cash निकाला है, तो cash निकाला है, तो कैसे लिखोगे बेटा, यानि कि आपके पास से क्या हुआ है, cash, cash क्या हुआ है बेटा, cash आया है, bank में क्या हुआ है, कम हुआ है, तो cash account debit to bank account, 5,000, ठीक है बेटा, next देखो, करीम paid and own account, मतलब की क्रीम के account से जो है, पैसे क्या हो गई है, कम हो गई है, ठीक है, तो इसका मतलब क्या हुआ है, देखो, cash आपके पास आया, और क्रीम के account से पैसे गई, तो क्या आएगा cash account debit to cream, 5,000, ठीक है बेटा, next देखो, paid rent for residence, अब इसमें क्या लिखा है, कि residence, घर का जो किराया है, वो आपने दिया है, घर का किराया दिया है, तो इसका मतलब यह आपके लिए क्या है, यह आपके लिए drawing है, ठीक है बेटा, अपने personal use के लिए आपने पैसा निका रहा है, तो क्या लिखोगे देखो, drawing account debit to cash account, 6,000, ठीक है बेटा, अब next देखो, purchase a cycle for his son, son कोने बेटा, son उसका बेटा इसका मतलब की, उसने अपने बेटे के लिए पैसा निकाला, अपने personal use के लिए निकाला, तो इसकी भी entry क्या होएगी, drawing account debit to cash account, 3,000, ठीक है बेटा, next देखो, paid to azay in settlement office account, 3,800, अब इसमें देखो क्या क्या रहा है, कि paid to azay, अजे ने क्या किया है, paid किया है, paid to azay, तो अब इसमें entry देखो क्या से होएगी, आपकी जो ये second transaction है, इसकी according आपकी जो है, transaction होएगी, ठीक है बेटा, तो paid to azay in settlement, वो बोला है settlement, मतब कि उसने पूरे पैसे दे दिये, अब इसमें देखो, आपने एक transaction देखी हो, बेटा इसमें लिखा था कि purchase goods from azay, azay को देने कितने थे, 4,000, लेकिन उसने pay कितने किरे, 3,800, ठीक है बेटा, तो देखो आगा entry क्या होएगी, azay debit 4,000, ठीक है, उसके बाद 2 cash, cash कितना 3,800, आपने discount कितना बिला, discount receive 2,000, ठीक है बेटा, practice करोगे, तभी आएंगे, ठीक है, और आपको हर transaction के बाद, बेटा, narration लिखनी है, मैंने आज में narration जो है, वो नई लिखी थी, ठीक है, और इन transaction को थोड़ा ध्यान से करना है, ठीक है बेटा, अब next class हम कल करेंगे, ठीक है बेटा, thank you,